हलो फ्रेंड्स आप देखने हैं ड्राइव डॉन दोस्तों आज किस वीडियो में बात करेंगे होंडाई क्रेटा की होंडाई क्रेटा का कंपनी ने स्पोर्ट्स एडिशन लॉंच कर दिया है और नो डाउट क्रेटा जो है वह होंडाई की एक बेस्ट सेलिंग कार है लेकिन फिलहाल एमजी हेक्टर के लॉंच होने के बाद थोड़ा कॉंपेटिशन इस सेग्मेंट में बढ़ गया है और यह कॉंपेटिशन और बढ़ जाएगा जब किया की सेल्टोस फाइनली लॉंच कर दी जाएगी तो जो लिए जानते हैं इस कॉंपेटिशन से निबटने के लिए होन्ड़े ने अपने इस क्रेटा के स्पोर्ट्स एडिशन में क्या नए अपग्रेट्स किये हैं और क्या रहने वाला है इसका नया प्राइस तो फ्रेंट्स, होंड़ाई क्रेटा के स्पोर्स एडिशन में कम्प्नी ने काफी सारे नए अपग्रेड्स किये हैं चाहे वो गाड़ी के भार के लुक में हो या फिर अंदर कैबिन में और जो इसका नया प्राइस है यानि कि इस स्पोर्स एडिशन का जो प्राइस रखा गया है वो पेट्रोल वेरेंट का लगबग साड़े बारा लाग के आसपास का है जो की एक एक शोरूम फिगर है और वहीं डीजल वेरेंट के लिए चौना लाग रुबेगे आसपास आपक हैं फेंटम ब्लैक और डूल टोन पोलर वाइट यह दो कलर्स आपको इसमें मिलते हैं और साथ ही अगर आप इस गाड़ी की रूफ को ब्लैक कांट्रास्ट वाला करवाना चाहें तो उसके लिए आपको लगबग 10 से 11,000 रुपए एक्स्रा पेग करने पड़ेंगे यह जो उसकाड़ी के अंदर आपको नए अपग्रेट्स दिये गए हैं उनमें स्मोक प्रोजेक्टर हैट लैंप्स ब्रश्ट सिल्वर रूफ रेल्स ग्रिल के लिए डाक फिनिश फॉक्स इसके अंदर इंक्लूड़ीड हैं साथ ही इसके और व्लैक आउट कवर्स दिये गए हैं और इसके अगर रियर की बात करें तो उसके अंदर आपको स्पोईलर और ट्रॉम एग्जॉस्ट टिप लगाई गई हैं होंड़ी क्रेटा स्पोर्स एडिशन में आपको 1.6 लिटर का जो पेट्रोल इंजन है वो 4 सेलेंडर पेट्रोल इंजन है जो की 121 बहप की पावर औ 151 एनम का टॉक जनरेट करने में सक्षम है साथ ही इसका 1.6 लिटर वाला डीजल इंजन आपको 126 बहप की पावर और 260 एनम का टॉक जनरेट करके देता है और बात करें इसके नए चेंजिस की इसके कैबिन में तो जैसे कि मैंने आपको पताया इसके अंदर आपको आल ब्ल इसी वेंट्स हैं उनके लिए सिल्वर बेजल्स और इलेक्रिक संग्रूफ जैसी चीजें इसके अंदर दी गई हैं होंडा के बाकी फीचर्स की बात करें तो इस स्पोर्स एडिशन में आपको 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 क्लामेट क्लामिट कंट्रोल साथ इंच का टॉच किसिन इंफो इडिशन में दी गई हैं और यहां कंपनी ने पूरी कोशिश की है कि वो जो आगे आने वाली जुनोती है नई गाडियों के रूप में उनको पूरी तरह से कंपनी अच्छे से हैंडल कर पाए तो आपकी कह रहा है इस गाड़ी के बारे में और इस सेक्मेंट के बारे में वो हमसे कमेंट सेक्शन में जरूर शिर कीजिए और अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और श्रकान ना भूलिएगा साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप गाड़ी चलाते हैं या उसमें ट्रैवल करते हैं तो सीट बेल्ट प्ली झाल झाल